बिसमिल्ला रमानुरहीम, असलाम लेकूम ब्यूटिफुल वर्स, वेलकम वेलकम बैक टू अलफा क्लेक्शन, आज मैं आपको शिरारे की कटिंग और स्टेचिंग सिखाऊंगी, तो आएए हम अपनी वीडियो स्टार्ट करते हैं, यह देखें सबसे पहले मैंने जो नट का क प्रा था, वो इस तरह से बिचा लिया है, और अब मैं इसकी जो लंबाई है, वो मियर कररे हूँ मैंने कोई 14 इंच जो है, वो इसकी लंबाई ले ली है, इस तरह से मियानी वाली साइड से हमने इसकी मेयर करनी है और उपर से भी इसतरह कुलाई में कटिंग कर दें और इदर से मैं कोई 18 इंच जो हम इधारा इंच जु emailed रखूंगी इसकी ऐसे और इस तरह से इसको कटिंग कर दूँगी ये जोइंट डलेगा इसमें इस तरह से और ये मैं जो डबल कपड़ा इसको इस तरह से रखते हुए ऐसे ये मैं इसको इतना ही कट कर लूँगी ये देखें और अब जो इसके एक जैसा इसको कटिंग करके तो इसके साथ मिला दूँगी ऐसे और अब मैंने इसके जो नीचे लाइनिंग लगानी है उसकी कटिंग कर रही हूँ इसके उपर रखके ही इसको कट कर रही हूँ नेट वाले पीस को ऐसे सेम सेम हम उस पे ही कटिंग कर लेंगे यह देखें यह हमारी जो कटिंग कम्पलीट हुई और अब मैं जो अरेब था हमारे वो जॉइंट लगा रहूं उसके पे पांचे पे यह जोड आ रहा है था तो फिर मैंने इसको स्लाई लगा लए और इस जो स्लाई हमारी कम्पलीट हुई यह दिखें यह बड़े अर्ज का अगर कपड़ा हो तो उसमें तो जोइन नहीं डलता है लेकिन जो जोटे अर्ज का हो उसमें फिर इस तरह से हम जो जोड डाल ले डाल लेते हैं अब जो लाइनिंग है उस पे रखके नेट को तो हम स्टिच करेंगे ऐसे याद रखें यहाँ पे कोई जोल वगरा ना आए इस तरह से और दूसरे पांचे को भी मैं इस तरह से स्टिच कर चुकी हूँ और अब मैं मैं नीग वाली सर्ट से इस तरह से इसको जोड दूँगी यहाँ से हम इसकी स्टिचिंग कम्प्लीट कर ली और अब सेम दूसरी साइट से भी ऐसे ही और इसके बाद जो है वो पांचे की स्लाई हम लगाएंगे इस तरह से यह देखें और अब मैं इसका बेल्ट लगाऊंगे ऐसे बेल्ट लगाने का बहुत ही असान तरीका है अगर आप लास्टिक साथ سाथ नहीं लगा सकते तो मैं आपको बताती हूँ कि लास्टिक लगाने का जो सही तरीका है वो आपने कैसे करना है ये पहले हम इसको ऐसे इसके साथ जोड लेंगे ये कपड़ा जोड लिया हमने अब इसको फोल्ड करके तो ऐसे हम इसका बना लेंगे और बीच में हम इसके लास्टिक अटैच करेंगे पहले हम इसको वैसे फोल्ड कर लेंगे और अब हम इसको वैसे फोल्ड कर लेंगे लास्टिक सीधी सीधी लगाईएगा इसमें कोई बल वगर आना पड़े ये बहुत यासान तरीका ये लास्टिक लगाने का और ये जो इसमें इस तरह से डाल के तो मैं यहां से इसको पका कर लूँगी आप देखें कितना अच्छा इसमें डल गया है और आप इस पे में बड़ा बखिया करके तो पहले एक स्लाई लगाऊंगी इस तरह से खेंच के तो हम लगाते जाएंगे ये लास्टिक लगाने का बहुत असान दरीका इसलिए इससे ये होगा कि जो हमारा कपड़ा गर्स जाइद भी होगा ना तो वो भी कवर हो जाएगा और अब मैंने दूसरी स्लाई भी गुमा के तो लगा दी है अब ये मैं आपको फाइनल लुक दिखाती हूँ इसकी ये देखें कितना जबर्दस लग गया है ज्यादा कपड़ा भी कवर हो जाएगा इसमें और अब मैं जो पांचे पे पिको वगरा नहीं करवाँगी ये लेस मैंने लिए है वो मैं आटेच कर दूँगी ऐसे देखें कितनी जबर्दस लुक आई है इसकी तो गाइस आज के लिए बस इतना ही अगर मेरे वीडियो पसंद आई है तो मेरे वीडियो को लाइक, कमेंट्स और शेयर करें और मेरे चैनल को सब्सक्राइब करें और बेल नोटिफिकेशन आल कर लें ताकि आने वाली मेरे वीडियो के अपडेट सब तक सबसे पहले पहुंचे थैंक्स वर वाचिंग, अल्ला हाफिज